अस्सलाम वालेकुम students, welcome to AllInOneLearnersWithWajiha। आज हम organic chemistry के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ेंगे, ठीक है, जो कि केपीके की बुक में नहीं है, पंजाब की बुक में है और वो हमारे नम्स के सिलेबस में भी गिवन है, ठीक है। कल वीडियो मैं नहीं बना सकी because I was so busy, ठीक है, तो इसलिए ज़रा वीडियो बनाने में थोड़ी मुश्किल हो रही है, लेकिन मैं इंशाल्लाह सारी वीडियोस बनाऊंगी। आज की जो वीडियो है केमिस्ट्री की वो है जी organic chemistry, जो कि कल की वीडियो थी, ठीक है। और आज की वीडियो एक और भी होगी, that is, uh, related to gases, ठीक है, और उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगी। तो चलते हैं अपनी, uh, चैप्टर की तरफ, that is CrackingOfPetroleum। ये तो आपके, uh, चैप्टर में बल्कि बुक में नहीं है, तो मैं आपको बताती हूँ कि CrackingOfPetroleum होती क्या है। <clears throat> अब जब भी हम Petroleum की फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करते हैं, ठीक है, तो हमारे पास जो गैसोलीन है, ठीक है, क्या जो गैसोलीन है वो हमारे पास 20% ऑब्टेन होता है जब हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करते हैं, किसकी, Petroleum की, ठीक है। अब इस, अ, CrackingOfPetroleum का मेन मकसद हमारे पास क्या है कि गैसोलीन की ज़्यादा प्रोडक्शन, ठीक है, क्योंकि गैसोलीन की बहुत ज़्यादा डिमांड होती है, इसलिए हम क्या करते हैं, जब हम Petroleum की डिस्टिलेशन करते हैं तो हमारे पास जो लो क्वालिटी प्रोडक्ट्स बनते हैं उनमें हमारे पास कौन कौन से जी, कैरोसिन और गैस ऑयल, ठीक है, कैरोसिन और गैस ऑयल, ये हमारे पास क्या है, लोअर, अ, क्वालिटी प्रोडक्ट हैं। अब हम इनको किस में कन्वर्ट करते हैं, गैसोलीन में, ठीक है, उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, क्रैकिंग। अब इस डेफिनेशन का हमारे पास मतलब क्या है कि हायर हाइड्रोकार्बन्स जिनके बॉइलिंग पॉइंट क्या है, हाई होते हैं, ठीक है, हायर हाइड्रोकार्बन मीन जिनके कार्बन नंबर एटम्स ज़्यादा होते हैं, ठीक है, converted into low hydrocarbons of low boiling point and high volatility, ठीक है, ये इसका क्या हो गया, मेन इसकी डेफिनेशन हो गई। अब हमारे पास जब हम कन्वर्ट करते हैं हायर हाइड्रोकार्बन्स को लोअर हाइड्रोकार्बन में, तो हमारे पास जो प्रोडक्ट ऑब्टेन होते हैं, ठीक है, क्या प्रोडक्ट्स, उनमें हमारे पास क्या क्या आ सकते हैं जी, अल्केन्स आ सकते हैं प्लस अल्कीन्स भी आ सकते हैं, ठीक है। और ये किस पे डिपेंड करता है, ये हमारे पास कंडीशंस पे डिपेंड करता है कि रिएक्शन या ये कन्वर्जन किस, आ, कंडीशन में हो रही हैं। उसके बाद हमारे पास थ्री टाइप्स की क्रैकिंग होती है, ठीक है, उनकी मैं सिर्फ, सिर्फ आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताती हूँ कि उनकी डेफिनेशन क्या है और उसमें जो आपने मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट याद करने हैं, ठीक है। और ये लेक्चर आपको देखने के बाद सिर्फ 2 मिनट लगेंगे इन सबको रिवाइज़ करने के लिए और आपको इसमें कोई डिटेल में इसमें जाने की ज़रूरत नहीं है। तो उसके बाद क्या है जी, थर्मल क्रैकिंग। उसके बाद हमारे पास थर्मल क्रैकिंग है। थर्मल क्रैकिंग इसके नाम से ही पता चलता है कि हाई टेम्परेचर पे हम क्या करते हैं, कन्वर्ट, कन्वर्जन करते हैं, ठीक है, हाई टेम्परेचर होता है। अब हाई टेम्परेचर पे क्या करते हैं हम, कन्वर्जन करते हैं या ब्रेक डाउन करते हैं, ठीक है, उसको हम थर्मल क्रैकिंग करते हैं कहते हैं। अब इसका मेन मकसद क्या होता है और इससे कौन-कौन से हमारे पास प्रोडक्ट ऑब्टेन होते हैं, तो इसमें हमारे पास अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट्स ऑब्टेन होते हैं, ठीक है, अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट्स। अब अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट्स में कौन-कौन से आ जाते हैं, such as, such as ethene, propene और जो भी और, अ, हमारे पास अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट्स होते हैं। अब हमारे पास नेक्स्ट है कैटालिटिक क्रैकिंग। इसके नेम से हमें पता चल रहा है कि कैटलिस्ट यूज़ होता है, ठीक है, कैटलिस्ट इज़ यूज, ठीक है। और उसके बाद जो टेम्परेचर होता है वो हमारे पास क्या होता है, लो होता है, और जो प्रेशर होता है वो भी हमारे पास क्या होता है, लो होता है, ठीक है, तकरीबन टू ए टी एम। ये आपने जो है वो दो चीज़ें याद रखनी है कि ये, अ, तीन चीज़ें हमारे पास होती हैं। अब हमारे पास इनमें कौन से कैटलिस्ट यूज़ होते हैं, ठीक है, तो कैटलिस्ट में क्या है जी, हमारे पास mixture of silica, silicon oxide और प्लस हमारे पास एल्यूमिना मीन एल्यूमिनियम ट्राईऑक्साइड, ठीक है, एल्यूमिनियम ट्राईऑक्साइड। अब इस क्रैकिंग का मेन मकसद हमारे पास क्या होता है कि हमारे पास हाई क्वालिटी गैसोलीन प्रोड्यूस हो, ठीक है, हाई क्वालिटी गैसोलीन, गैसोलीन क्या हो, प्रोड्यूस हो, या हम इसको कह सकते हैं कि वो गैसोलीन प्रोड्यूस हो जिसका OctaneNumber हाई हो। अब मैं आपको आगे बताऊंगी कि OctaneNumber क्या होता है, उसमें भी सिंपल सिंपल चीज़ें बताऊंगी क्योंकि इतना वो मुश्किल नहीं है। और एक और बात कि जो हमारा कल का टॉपिक था बायो का इन्फ्लोरेसेंस वाला, उसकी Mnemonics, उसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप वहाँ से उसको चेक कर लें, ठीक है, और वो आपको दो मिनट में याद हो जाएगा, कोई इतना मुश्किल टॉपिक नहीं है और Mnemonics बहुत आसान है उसकी, ठीक है। तो अब हम चलते हैं जी, अ, स्टीम क्रैकिंग की तरफ। अब स्टीम क्रैकिंग है, इसके नेम से पता चल जा, अ, चल रहा है कि स्टीम में ही वो हम कन्वर्ट करेंगे। अब यहाँ पर जो हाइड्रोकार्बन हम यूज़ करेंगे, ठीक है, हाइड्रोकार्बन्स वो हमारे पास कौन से होंगे, कौन सी फॉर्म में होंगे, वो हमारे पास गैशियस स्टेट में होंगे, ठीक है। और उसके साथ हम, अ, क्या करेंगे, इन गैशियस हाइड्रोकार्बन को हम, अ, मिक्स करेंगे स्टीम के साथ, ठीक है, और फॉर शॉर्ट ड्यूरेशन। और टेम्परेचर क्या होगा हमारे पास, 900 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, और उसको शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए एक्सपोज करेंगे और रैपिडली फिर कूल कर देंगे, ठीक है। अब इसका मेन मकसद क्या है, इससे हमारे पास मेन क्या प्रोड्यूस होते हैं, लो अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है।
अनसेचुरेटेड प्रोडक्ट्स कह सकते हैं या हाइड्रोकार्बन, ठीक है। यहाँ मेन हम बात हाइड्रोकार्बन की कर रहे हैं, ठीक है। ये हो गया हमारे पास क्या, ये एक टॉपिक हो गया Cracking OfPetroleum। अब हम चलते हैं रिफॉर्मिंग की तरफ कि रिफॉर्मिंग क्या होती है, क्योंकि ये भी आपके एक टॉपिक है, ठीक है। अब हमारे पास क्या है जी, रिफॉर्मिंग। अब रिफॉर्मिंग हम किस लिए करते हैं, जो हमारे पास गैसोलीन प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है, Petroleum के फ्रैक्शन से, तो वो हमारे पास गुड क्वालिटी में नहीं होता, ठीक है। जब भी हम उसको बर्न करते हैं, मीन, इंजन में ऑब्वियसली यूज़ होता है, तो उसको बर्न करते हैं तो इंजन से एक आवाज़ आती है जिसको हम क्या कहते हैं, नॉकिंग कहते हैं। उस साउंड को हम नॉकिंग कहते हैं, ठीक है। जो, अ, हमारे पास फ्यूल ज़्यादा नॉकिंग प्रोड्यूस करते हैं तो वो हमारे पास हाई क्वालिटी के नहीं होते। अब हम फ्यूल की क्वालिटी को इंक्रीज़ करने के लिए क्या करते हैं, उसकी रिफॉर्मिंग करते हैं, ठीक है। अब रिफॉर्मिंग बेसिकली होती क्या है, इसमें हम क्या करते हैं जी, स्ट्रेट चेन, जो हमारे पास स्ट्रेट चेन हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, ठीक है, फ्यूल में हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन कह सकते हैं या फ्यूल, ठीक है, जो एज अ फ्यूल यूज़ करते हैं हम। हाइड्रोकार्बन को हम कन्वर्ट करते हैं किस में, ब्रांच चेन हाइड्रोकार्बन्स में, ठीक है। अब इसकी कन्वर्जन का क्या मकसद है, अब ये जो स्ट्रेट चेन हाइड्रोकार्बन होते हैं ये हमारे पास क्या है, ज़्यादा नॉकिंग प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन ये जो ब्रांच चेन हाइड्रोकार्बन होते हैं ये लो नॉकिंग प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। अब ये जो स्ट्रेट चेन हाइड्रोकार्बन है ना, इनका OctaneNumber क्या होता है, कम होता है और ब्रांच चेन का ज़्यादा होता है, ठीक है। अब OctaneNumber होता क्या है, ठीक है। अब ये जो OctaneNumber होता है ये क्या करता है, मेजर करता है क्या, performance of fuel use in engine. या हमारे पास हम क्या कह सकते हैं, ये एक फिगर होता है, ठीक है, फिगर मीन कोई भी नंबर होता है, ठीक है, जो कि क्या करता है, हमारे पास मेजर करता है किसको, एंटी नॉकिंग प्रॉपर्टी को, anti knocking property of fuel, ठीक है। यहाँ पर आपने मेन बात क्या समझनी है कि जिस फ्यूल की में नॉकिंग ज़्यादा होगी, ठीक है, मतलब अगर वो फ्यूल हम यूज़ करते हैं इंजन में तो उससे इंजन से ज़्यादा आवाज़ प्रोड्यूस होती है तो उसमें नॉकिंग ज़्यादा होगी, ठीक है, तो वो फ्यूल क्या होगा, फ्यूल हमारे पास गुड क्वालिटी में नहीं होगा जिससे ज़्यादा नॉकिंग प्रोड्यूस होगी। अब ज़्यादा नॉकिंग प्रोड्यूस होगी तो उसका मतलब क्या हुआ, उसका OctaneNumber कम होगा, ठीक है। अब OctaneNumber जिसका ज़्यादा होगा उसमें, उसमें हमारे पास एंटी नॉकिंग प्रॉपर्टी ज़्यादा होगी और उसकी क्वालिटी भी ज़्यादा होगी। अब यहाँ पर जो आपने याद रखना है, स्टैंडर्ड हमारे पास जो OctaneNumber है वो क्या है, हंड्रेड है, हंड्रेड है। और ये किसका है हमारे पास, आइसो ऑक्टेन का, ठीक है? आइसो ऑक्टेन का हमारे पास हंड्रेड है, ये स्टैंडर्ड है, ठीक है? और इसको हम क्या कहते हैं, एक आईयूपैक नेमिंग इसकी क्या होती है? Two two four tetra methyl pentane, ठीक है? टेट्रा मिथाइल पेंटेन, ठीक है? अब हम किसी भी फ्यूल की एंटी नॉकिंग प्रॉपर्टी को चेक करने के लिए इस OctaneNumber को देखते हैं, ठीक है? उसके साथ कंपेयर करते हैं। किसका OctaneNumber? आइसो ऑक्टेन का, जिसका हंड्रेड होता है, ठीक है? और यहाँ पर एक और होता है, ठीक है, उसका नाम क्या है जी? हेप्टेन। इन दोनों के साथ हम कंपेयर करके देखते हैं कि फ्यूल का आया कि OctaneNumber ज़्यादा है कि नहीं, ठीक है? अब हमारे पास जो इधर मेन पॉइंट है एंटी नॉकिंग एजेंट वाला, कि एंटी नॉकिंग एजेंट आपसे पूछ सकते हैं कि एंटी नॉकिंग एजेंट कौन सा है, ठीक है? तो उसका क्या नाम है हमारे पास? Tetra ethyl lead, T E L उसको कहते हैं। क्या? टेट्रा इथाइल इथाइल लेड, ठीक है? तो ये टॉपिक्स थे जो कि इम्पोर्टेंट थे, और अगर आपको इसमें से कुछ चीज़ समझ नहीं आई तो आप कमेंट कर दें, मैं आपको समझा दूँगी दोबारा से ये, ठीक है? और यहाँ पर हम टेट्रा इथाइल लेड का यहाँ फार्मूला लिख लेते हैं, ठीक है? वो भी इम्पोर्टेंट है, C two H C two H five taken four P B, ये टेट्रा इथाइल लेड का क्या है, फार्मूला है, ठीक है? और जो अभी आज का बायो का चैप्टर है दैट इज़ बायो एनर्जेटिक, ठीक है? उसके में बहुत से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, बहुत इंपॉर्टेंट एम सी क्यूज़ है, और ए टी पी काउंट वाला टॉपिक भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वो मैं इंशाल्लाह आज वीडियो बना के आपको सेंड ज़रूर करूँगी, तो वो ज़रूर देखनी है आपने। और आज के जो फाइलम है वो भी आपने ज़रूर मेमोराइज़ करना है, और इसका मैं निमोनिक भी आपको वीडियो की फॉर्म में सेंड करूँगी, ठीक है? तो ये थी आज की वीडियो, होप के आपको अच्छी लगी होगी और आपको समझ आई होगी। सो थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।